मैनपुरी के जिला अस्पताल में उपचार न मिलने से आठ माह की बच्ची की मौत हो गई। परिजन बीमार बच्ची को लेकर पाँच घंटे तक जिला अस्पताल में इमरजेंसी और बाल रोग विशेषज्ञ के कक्ष में चक्कर काटते रहे, लेकिन मासूम को उपचार नहीं मिला। कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला गाड़ीवान निवासी जगवीर सिंह मजदूरी करके अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। जगवीर सिंह की आठ माह की पुत्री छाया पिछले दो दिनों से बीमार थी। उसे पेट दर्द के साथ दस्त हो रहे थे। सोमवार को हालत बिगड़ने पर परिजन उसे लेकर सुबह साढ़े सात बजे जिला अस्पताल लेकर पहुँचे। बच्चे की हालत गंभीर थी, इसलिए जगवीर बच्चे को इमरजेंसी में ले गया। जगवीर के अनुसार यहाँ मौजूद डॉक्टर और स्टाफ ने बच्चे को उपचार न देते हुए पाँच नंबर कक्ष बाल रोग विशेषज्ञ के पास दिखाने की बात कही। आरोप है कि स्टाफ ने उसे इमरजेंसी से बच्ची सहित बाहर निकाल दिया। जगवीर पत्नी के साथ बच्ची को लेकर पाँच नंबर कक्ष में पहुँचा तो यहाँ बाल रोग विशेषज्ञ नहीं थे। करीब दो घंटे तक जगवीर बच्ची को लेकर डॉक्टर का इंतजार करता रहा। इंतजार के बाद भी जब डॉक्टर नहीं आए तो वह एक बार फिर बच्ची को लेकर इमरजेंसी पहुँचा। इमरजेंसी में मौजूद डॉक्टर और स्टाफ ने फिर से बच्ची को उपचार नहीं दिया और बाल रोग विशेषज्ञ के पास सौ शैया अस्पताल में जाने को कहा। जब जगवीर सौ शैया अस्पताल पहुँचा तो यहाँ से बच्चे की गंभीर हालत देखते हुए फिर इमरजेंसी के लिए रेफर कर दिया गया। करीब साढ़े बारह बजे तक बच्ची को कोई उपचार नहीं मिल सका और उसकी मौत हो गई। सीएमओ डॉक्टर पीपी सिंह ने कहा कि मामले की जानकारी मिली है। सीएमएस जिला अस्पताल और सीएमएस सौ शैया अस्पताल दोनों को पत्र जारी किया जा रहा है। आखिर बच्चे को भर्ती कर उपचार क्यों नहीं दिया गया, जाँच कराई जाएगी। जो भी उसके दोषी होंगे उसके विरुद्ध कार्रवाई के लिए लिखा जाएगा।
अभी संज्ञान में ये मामला आया नहीं है। जैसे भी संज्ञान में आएगा तो जो भी इसमें दोषी होंगे कर्मचारी अधिकारी, जाँच करा करके उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।